नमस्कार दोस्तों आओगा फिस्टी स्वागत भेहतनी वीडियो सिवाटते ही लास्ट वीडियो के आपने पड़ा था the moment अलोंग डेमांड करव इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं डिमांड जो है, डिमांड जो हो चेंज होती है, not due to change in price, not due to change in price, but due to change, due to change in the, due to change in the values of other variables, variables in fluency demand, यानि कि यहां पर यह होरहा है कि demand में जो परिवर्तन हो रहा है, वो price की वजे से नहीं हो रहा है, बद की क्या होरा है कि दूसरी जो other goods है, फीद है, इस other goods. कि वज़े से क्या हो रहा है उनकी वेल्यूस में परिवर्ट की वज़े से हमारी डिमांड जो है उसमें परिवर्टन हो रहा है यह दो प्रकार का हो सकता है या तो क्या होगा Outdoor Ним VO से खाएं스र हैंश कुर्छ। इंक्रीज इन दि मनें या फिर होगा इसे डिक्रीज इन डिमान्ड। आपको दो तरह का जो चेंज जो हैं, वह देखने को मिलेगा इंक्रीज इनदीमान्ड और डिक्रीज इन डिमान्ड। आप ने देखा Increase In Demand, or Decrease In Demand, आपको दो तरह का जो चेंज जो हैं, वो देखने को मिलेगा, Increase In Demand और Decrease In Demand, आपने भी देखा वहां पर, हमने मोमेंट अलोंग , और यूंपर आप वहारा था shifting of the demand curve, result increase and decreasing in demand, result in shifting of the demand curve, momental demand curve में क्या हो रहा था, वहाँ पर हो रहा था कि A point से B point इस तरह से more हो रहा था, यहां पर जो curve जो हो हैं वो shift होगा, curve जो हैं वो shift होगा, यानि कर्व हैं वो अप्वार्ड में shift होगा, इस तरह की आपको चीज़ देखने को मिलेगी, कैसे होगा shift वो देखते हैं, सबसे पहले जो है मैं आपके लिए करो बना देता हूं यान कि कोई भी कंजूमर जो है वो कंजूमर किसी भी other goods की जो values हैं उनमें परिवर्तन होने की वज़े से जो है अधर जो वेरिबल्स उनमें उनकी वज़े से जो चेंज होगा तो वह किस तरह से हो करेगा quantity डिवांडेट उसकी कैसे क्या क्या रह सकती है उसके बारे में हम ग्राप के द्वारा जो है आपको समझाने का प्रियास करते हैं देखे मानगे चलिए कोई भी कंजूमर जो ह करता है क्यों quantity purchase करता है अब यहां पर हमने बताया कि price में परिवर्तन होने की वजह से दिवांड में परिवर्तन नहीं हो रहा है change हो रहा है due to change in the value of other variables influencing demand अब पहली condition क्या हो रही है पहली condition हो रही है कि या तो यह increase हो सकते है तो सबसे बहुत को लेकि इंक्रीज इन दिमांड की अभी जो डिमांड कर्व जो है वो कहां पर आपको देखने को मिल रहा है इस जगह पर डिमांड कर्व देखने को मिल रहा है इस जगह पर आपको डिमांड कर्व देखने को मिल रहा है इंक्रीज इन डिमांड जो है वो के एगर more demand more demand at same price यानि कि price यही रहेगा लेकिन values of other variables उनमें परिवर्तन होने की वज़े से क्या हो गया price सेम रहने पर भी क्या हो गया आपकी quantity जो है वो यह जो एक condition यह हो सकती है या फिर इसी के अंदर एक condition यह हो सकती इंक्रीजिन डिमांड में की same demand at higher price इंक्रीजिन डिमांड में more demand at same price या फिर same quantity at higher price मदब quantity वही रहेगी लेकिन demand में price में क्या हो जाएगा वो परिवर्तन हो जाएगा तो एसी condition में जो हमारा demand curve है वो का हो जाएगा shift है वो इस तरह से shift हो जाएगा यानि कि हमारा जो कर्व है वो dd set dd1 यानि यह अपनी right side में जो है यह shift हो गया यह देखा आपने decrease in demand में क्या होगा decrease in demand में Lace demand Lace demand at same price Lace demand at same price में क्या बोग रहा हूँ बास समस्पार है Lace demand decrease in demand means at the less demand यानि कि demand जो है वो क्या होगी वो होगी यहाँ पर कम कि किस पे same price पे यानि price में कोई परिवर्तन नहीं है लेकिन यहाँ पर आपकी quantity demand में परिवर्तन हो गया है यानि कि Lace demand at same price या फिर same demand same demand यानि कि क्यों रही demand रहे कहां पर at lower price at lower price बास समस्पार है तो एसी condition में भी क्या होगा हमारा demand कर्व जो है वो कहां shift हो जाएगा right side में shift जाएगा d2 जो है हमारा demand करो demand करो जो है वो क्या हो गया shift हो गया increase in demand में क्या हो रहा है increase in demand demand करो shift upward to right side increase in demand में यानि कि यह वाली क्यों condition आप देख पा रहें डीडी से जो shift हो रहा है यह हमारा upward shift हो रहा है क्योंची side में right side में इसी condition होती है तो इसको जो है क्या बोलेंगे increase in demand ठीक है और dd से shift होगा dd2 यह हो गया downward downward यहनि कि आपकी left side के अंदर यह रहेगा आपका decrease in demand decrease in demand बात सहुच पार है decrease in demand तो basically हमें increase in demand के लिए क्या बोलेंगे increase in demand के लिए हम बोलेंगे इबार में rate pen से आपको थोड़ा साथ शोगर रहा देता हूं इसमें यह फिर highlight ले दोगे सबसे पहले increase in demand में देखिया आपको more demand more demand at same price यह फिर same demand at higher price same demand at higher price तो यहां पर हमारा जो curve shift हुआ यह इस जगह भी हो गया है इसको बोलेंगे increase in demand decrease in demand में रहेगा कि less demand at higher price यह फिर same demand at lower price इस condition में भी हमारा जो curve है वो नीचे क्रब shift हो गया तो यह हैं आपकी shift in demand curve किस तरह से shift होता है तो आप लोगों को यह upward downward left right जो है combination समझ में आ गया होगा उमीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा ध्यान रखेगा एक्जाम में जब आपसे कई बार question पूछा जाता है तो shift in demand के जगए आपसे directly वो जो है इस तरह से भी पूछ सकते हैं कि जो आप इसको बताने के लिए आपसे पूछ जाता है कि increase in decrease demand change in demand को समझाईए तो increase and decrease demand जो है उसको denote किया जाता है change in demand जबकि अगर हम बात करें हमने moment along the demand करो वहाँ पे देखा था तो वहाँ पे उसको हम जो denote करते हैं तो होता है change in quantity demanded change in quantity demanded यानि कि moment जो है moment along demand करो इसको जो denote किया जाता है change in quantity demanded जबकि increase and decrease demand को denote किया जाता है change in demand उमेद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लागा होगा वीडियो को like करके जाएगा और बाकि अपने दोस्तों के साथ में इसको share कीजिगा thank you so much